नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो हम लोग बात करेंगे एसएससी की तरफ से बड़ी अपडेट आ गई है। एसएससी स्टेनोग्राफर 2020 का जो रिटन एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट यहाँ पे घोषित कर दिया गया है और कितने कैंडिडेट स्किल टेस्ट के लिए बुलाए गए हैं वो भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे और साथ में ये भी डिस्कस करेंगे कि कितनी कट ऑफ गई है, हर कैटेगरी की कितनी कट ऑफ गई है। और साथ में दोस्तों यहाँ पे आपकी स्किल टेस्ट की तैयारी के लिए हम लोग फटाफट इसे जो है बैच स्टार्ट कर देंगे। हालांकि बैच पहले से चल रहा है, बहुत सारे लोग उसमें ज्वाइन भी हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com, या आप हमें व्हाट्सएप पे भी कमेंट कर सकते हैं, या आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो बड़ी अपडेट है एसएससी की तरफ से वो stenographer grade C and D examination 2020 declare declaration of result of computer based exam, ठीक है, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम हुआ था, ठीक है, और तीन चरणों में, कितने चरणों में हुआ था वो डिटेल में जानेंगे। इसको हम कर लेते हैं डाउनलोड, दोबारा से मैं कर लेता हूँ, ठीक है। तो साथ में यहाँ पे कट ऑफ देख लेते हैं और भी इसका जो रिजल्ट है वो भी हम आपको, क्योंकि वो पचहत्तर पेज का रिजल्ट है, उसको भी हम आपको दिखाएंगे। साथ में टेलीग्राम पर भी शेयर कर देंगे। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। गूगल प्ले स्टोर से टेलीग्राम इंस्टॉल करके उसमें STENO GURUJI सर्च करेंगे तो भी आप हमारे ग्रुप से जुड़ जाएंगे। और वीडियो को अंत तक देखिएगा, सब कुछ यहाँ पे एक एक चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। साथ में ये भी बताएंगे कि प्रीवियस ईयर के डिक्टेशन कैसे आए थे और साथ में ये भी हम बताएंगे कि आपको कैसे तैयारी करनी है। फिलहाल चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मैं नेट बंद कर देता हूँ, नहीं तो लोग मैसेज करेंगे। चलिए तो यहाँ पे देखिए SSC stenographer grade C and D दोनों का अलग अलग कट ऑफ गया है, ठीक है। इसका जो एग्ज़ाम हुआ था आपका ग्यारह, बारह और पंद्रह ग्यारह, ठीक है, तो तीन चरणों में एग्ज़ाम हुआ था, यानी कि तीन डेट में एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। तो अलग अलग डेट में अलग अलग कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था। और यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन जो रखा गया था कि मिनिमम तीस परसेंट, हालांकि तीस परसेंट तो गया नहीं कट ऑफ, क्योंकि कट ऑफ तो ये तो रखते हैं कि मतलब तीस परसेंट से अगर आप कम पाएंगे तो उस पर इंटरटेन नहीं करेंगे। फिलहाल यहाँ पे वो बाकी जो कट, इनका कट ऑफ होता है वो डिपेंड करता है कि मेरिट पे कितना मेरिट गया है, उस हिसाब से डिपेंड करता है। तो आइए हम लोग देख लेते हैं अलग अलग कैटेगरी की अलग अलग कट ऑफ, यानी कि पहले ग्रेड सी की देख लेते हैं। ग्रेड सी के क्या हाल है यहाँ पे, यहाँ पे देख लीजिए कि ग्रेड सी पे जो कैंडिडेट क्वालिफाई कराए गए हैं तीन हज़ार छः सौ आठ कैंडिडेट जो है यहाँ पे स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाई कराए गए हैं। यहाँ पे अगर हम दोस्तों कैटेगरी की बात करें, कैटेगरी वाइज कट ऑफ की बात करें तो एससी की जो है ग्रेड सी के लिए एक सौ बत्तीस गई है, ठीक है, जिसमें कैंडिडेट इनको मिले हैं पाँच सौ पैंतालीस। और वहीं एसटी की बात करें तो एक सौ सत्रह गई है, ओबीसी की एक सौ बयालीस, ईडब्ल्यूएस की एक सौ अड़तीस, यूआर की एक सौ छियालीस, ओएच की एक सौ आठ और वीएच की पचपन कैंडिडेट गए। वह बीएच में भी देखिए एक सौ इक्यावन कैंडिडेट मिले हैं। अब कितने लोग इसमें से स्किल टेस्ट दे पाएंगे ये डिपेंड करता है, ठीक है। अब स्किल टेस्ट का मैटर कैसे आएगा ये भी डिपेंड करता है, क्योंकि उसी पे फाइनल मेरिट जाके बनती है। तो अभी जैसे कि आपको पता है कि अभी दो हज़ार उन्नीस वाला फाइनल रिजल्ट आना बाकी है, तो उसका भी जैसे फाइनल रिजल्ट आएगा तो उस हिसाब से ये भी अनुमान कर सकते हैं कि कितनी मेरिट और अभी इंक्रीज हो सकती है, ठीक है। अभी क्योंकि सीट के ऊपर डिपेंड करता है वैकेंसी कितनी है, वैकेंसी के हिसाब से ये कट ऑफ डिपेंड करेगा। फिलहाल अभी आपको अपना फोकस स्किल टेस्ट पे करना है, ठीक है, क्योंकि स्किल टेस्ट पे आपको हंड्रेड परसेंट लाना है और स्किल टेस्ट जो है दोस्तों क्वालिफाइंग नेचर है, उसमें कोई नंबर नहीं मिलना है, जो कट ऑफ बनेगा आपका इसी रिटर्न के बेस पे ही कट ऑफ बनना है, ठीक है। ये जो अभी कट ऑफ है, हो सकता है फाइनल रिजल्ट में दो चार नंबर ज़्यादा कट ऑफ जाए, अगर स्किल टेस्ट सरल आगे, जैसे पिछली बार दो हज़ार उन्नीस वाला आपने देखा था खंड एक का मैटर उठा के बोल दिया गया था, तो उस तरह से स्किल टेस्ट बोला जाएगा तो जाहिर सी बात है कट ऑफ थोड़ा सा चढ़ेगा, ठीक है। फिलहाल वो डिपेंड करेगा, हालांकि पिछली बार की दो हज़ार उन्नीस के अपेक्षा बीस में सीट भी थोड़ा सा ज़्यादा है। यहाँ पे देख लेते हैं कट ऑफ ग्रेड डी की क्या गई है, तो ग्रेड डी की देखिए एस सी की एक सौ तीन, एस टी की चौरासी, ओ बी सी की एक सौ छब्बीस, ई डब्ल्यू एस की तिरासी, यू आर की एक सौ इकतीस, ई एस एम की चालीस, ओ एच की उनसठ, वी एच की इतना, पी डब्ल्यू डी चालीस, ठीक है। यहाँ पे देखिए पी डब्ल्यू डी की चालीस चालीस नंबर वाले भी क्वालिफाइंग है। तो यहाँ पे देखिए टोटल जो कैंडिडेट हैं तेरह हज़ार चार सौ पैंतालीस कैंडिडेट ग्रेड डी के लिए स्किल टेस्ट देंगे और इसी में से होंगे जो ग्रेड सी वाले भी होंगे, ठीक है, क्योंकि जो प्रेफरेंस भरे होंगे डी और सी दोनों, तो उनमें से इसमें से अब कुछ लोग तो सी वाले भी होंगे जो दोनों में क्वालिफाइंग है और दोनों में, ठीक है। अगर आपको सी की तैयारी करनी है तो एक सौ बीस की प्रैक्टिस करके जाइएगा, तभी वहाँ पे सौ की स्पीड निकल पाएगी। और अगर आपको ग्रेड डी की करनी है तो भले वहाँ पे अस्सी की स्पीड मांगी जाएगी, लेकिन तैयारी आपको जो है अस्सी की नहीं सौ की करके जाना है और प्रैक्टिस जो है आपको बारह से पंद्रह मिनट का करना है। तो इसके लिए दोस्तों हम हमने पेड ग्रुप स्टार्ट कर दिया है और वहाँ पे आपको लाइव डिक्टेशन भी मिल जाएगा और साथ के साथ रिकॉर्डिंग और पीडीएफ, ऑडियो और Outline भी साथ में मिलता रहेगा। अधिक जानकारी के लिए आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या आप मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है studyforstenographer@gmail.com। बाकी चीज़ें यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो I hope कि जैसे अभी तो कोविड का थर्ड वेव चल रहा है, तो जैसे ही ख़त्म होगा तब तक अभी आप आपके पास दो तीन महीने का समय भी है, ठीक है। और अभी इलेक्शन है तो इलेक्शन के दौरान वैसे भी स्किल टेस्ट नहीं हो पाएगा, तो आपके पास दो महीने का तो है, मान के चलिए कि मार्च या अप्रैल में ही स्किल टेस्ट होगा, तो तब तक के लिए आप अपनी तैयारी में जुट जाइए और फटाफट से तैयारी में लग जाइए और जितना हो सके डेली मैटर को ट्रांसक्राइब करिए और साथ के साथ उसको मिलाइए और देखिए कि किस प्रकार की गलती हो रही है, कि बहुवचन की गलती हो रही है, हमारे सर्वनाम में गलती हो रही है, उन सबको पॉइंट आउट करिए, उसमें सुधार करिए, ठीक है। बाकी कुछ अपडेट है तो हम आपको देते रहेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसका हम आपको रिजल्ट भी दिखा देते हैं, शायद बहत्तर पेज का रिजल्ट है, एक सेकंड में रिजल्ट भी आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे रिजल्ट भी हमने डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पे टोटल पचहत्तर पेज का रिजल्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे जिन्होंने पहले सी सिलेक्ट किया होगा तो उन्हें सी और डी दोनों मौका मिलेगा। जिन्होंने पहले डी सिलेक्ट किया होगा फॉर्म भरते समय, यानी कि ग्रेड डी पहले सेलेक्ट किया होगा, बेशक वो सी में क्वालिफाई होंगे। अगर वो ग्रेड डी देते हैं तो पहले उनको ग्रेड डी पे ही विचार किया जाएगा, भले आप ग्रेड सी सेलेक्ट करे हों, ठीक है। अगर आपने फॉर्म में भरते समय गलती कर दी है और फॉर्म में जो लैंग्वेज आपने भरा होगा उसी लैंग्वेज में आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। I hope कि आप समझ गए होंगे। अपना रिजल्ट और रोल नंबर यहाँ पे चेक करिए, ठीक है, रोल नंबर चेक करिए और अगर आपका हुआ है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएंगे, वहाँ पर भी ज्वाइन बटन मिलेगा, वहाँ से भी ज्वाइन करके आप हमें वहाँ पे व्हाट्सअप नंबर भी नीचे दिया होगा, व्हाट्सअप करिएगा, मैं आपको पेड ग्रुप में ऐड कर दूंगा। ठीक है, अधिक जानकारी के लिए आप हमें मेल भी कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।